आंधी जब तेज आती है ना, तो वो वृक्ष पहले टूटते हैं जो सीधे खड़े होते हैं, लेकिन जिन वृक्षों में लोच होता है वो वृक्ष नहीं टूटते, क्योंकि हवा के थपेड़े उस वृक्ष को जिस अवस्था में मोड़ना चाहते हैं उस अवस्था में वो मुड़ जाता है। बहुत ध्यान देने योग्य बात है। हवा का प्रवाह वृक्ष को जिस अवस्था में मोड़ना चाहता है वो वृक्ष उस अवस्था में मुड़ जाता है, इसलिए टूटता नहीं है। और जो अकड़ के सीधा अभिमान में खड़ा रहता है, वायु का वेग उसको उखाड़कर फेंक देता है। यही बात मनुष्य के लिए भी है। जो अभिमान के उतंग पर खड़ा हुआ व्यक्ति है वो तो समय के थपेड़ों में टूट जाता है, लेकिन जो लोच है, जिसमें झुकने का सामर्थ्य है, और झुकने का अर्थ डर का भाव नहीं है, झुकने का अर्थ जब कहा जाए तो इससे यह पता चलता है कि आपके जीवन की संस्कृति क्या है, जिसको हमारे यहां शास्त्रों ने कहा कि हम परमात्मा और जीवात्मा इन दोनों के सामने ऐसे भाव को जागृत करें कि परमात्मा के सामने हम कुछ नहीं हैं। उसको दास्य भाव कहते हैं।